RD SHARMA solution देख रहे हैं, क्लास 11 है, चैप्टर 29 लिमिट्स, एक्सरसाइज है 29.2। इसमें से पहला सवाल है लिमिट निकालना है x tends to 1 x square plus one by x square x plus one. तो इसमें जो पहला मेथड मैंने आपको बताया था फर्स्ट मेथड, वो फर्स्ट मेथड क्या है, डायरेक्ट सब्स्टिट्यूशन का मेथड है। तो डायरेक्ट सब्स्टिट्यूशन में हम क्या करते हैं, वैल्यू डायरेक्ट रख देते हैं और अगर उस वैल्यू को डायरेक्ट रखने से हमको ज़ीरो बाय ज़ीरो या इनफाइनाइट बाय इनफाइनाइट फॉर्म नहीं मिल रहा है या इसी तरीके का समकक्ष कोई और फॉर्म नहीं मिल रहा है जिसको हम इनडिटर्मिनेट कहते हैं, तब हम आराम से ये रख सकते हैं। जैसे x tends to 1 है, अगर आप यहाँ 1 रख दें यहाँ 1 रख दें तो क्या फ़र्क पड़ेगा, 1 स्क्वायर प्लस 1 ये, ये 2 हो जाएगा, ये भी 2 हो जाएगा और आपकी लिमिट आ जाएगी। यहाँ पर x tends to 1 में डायरेक्ट सब्स्टिट्यूशन करेंगे। यहाँ पर क्या करेंगे, x tends to 0, अगर मैं यहाँ पर 0 रख दूँ, यहाँ 0 रख दूँ, यहाँ 0 रख दूँ, यहाँ 0 रख दूँ, तो ये तो 0 0 0 0 हो जाएंगे, लेकिन साथ में 4 और 2 भी तो है, तो 4 बाई 2 क्या बनेगा, 2 बनेगा। तो अल्टीमेटली आपको 2 मिल जाएगा। ओके, तो इसको डायरेक्ट सब्स्टिट्यूशन मेथड से करेंगे। नेक्स्ट वाला है under root two x plus three by x plus three. इसमें भी एक्स को बराबर 3 रख दीजिए सीधा, क्योंकि आपको बस ये देखना है कि इनडिटर्मिनेट स्टेट में तो नहीं आ रहा है एक्स जीरो रखने, एक्स थ्री रखने पर। तो यहाँ 3 रखिए तो two into three plus three यानी कि सिक्स प्लस थ्री नाइन हो जाएगा, 9 का अंडर रूट होता है 3, नीचे थ्री प्लस थ्री है 6 यानी थ्री टू ज़ा सिक्स, वन बाई टू आ जाएगा। इसमें भी बिल्कुल यही करना है, एक्स टेंड्स टू 1 है आपका, तो यहाँ पर 1 रख दीजिए, यहाँ पर रख दीजिए, eight plus one nine, under root nine हो जाएगा 3, नीचे अंडर रूट वन वन ही रहेगा तो ये 3 आ जाएगा। एक्स टेंड्स टू ए, यहाँ पर ए रख दीजिए तो ये अंडर रूट ये बनेगा अंडर रूट ए, ये भी ए बन जाएगा तो under root a plus under root a two under root a, नीचे a plus a two a, two two से काट जाइए, काट दीजिए, रूट ए बाय ए है, ऊपर नीचे रूट ए से मल्टीप्लाई कर दीजिए, ये ए आ जाएगा ऊपर, नीचे तो ए था ही, यहाँ रूट ए आएगा, ये ए ए कैंसिल, तो वन बाय रूट ए आ जाएगा। यानी एक्स टेंड्स टू ए डालने से आपको कोई समस्या नहीं आ रही है, आपको कोई ऐसे प्रॉब्लम नहीं आ रही है कि इनडिटर्मिनेट स्टेट पे पहुंच जाए, बस ये थोड़ा सा इसको देखना पड़ता है इसमें। यहाँ पर भी ऐसा है एक्स टेंड्स टू 1, आप देख रहे हैं कि अगर बाई चांस ये एक्स टेंड्स टू 1 में यहाँ पर ऐसी समस्या अगर आ जाती है zero by zero infinite by infinite या ऐसा कोई और समकक्ष, तब आपको दिक्कत आ सकती है। तो एक्स टेंड्स टू 1 यहाँ पर अगर 1 रखते भी हैं तो ये तो 0 हो जाएगा, यहाँ भी एक्स को 1 रख दीजिए तो ये तो 0 हो जाएगा, 1 प्लस 0 1 ही होता है और 1 प्लस 1 2 होता है तो 1 बाई टू आ जाएगा।
क्वेश्चन नंबर सेवन है, ये x की power two by three minus nine और x की एक्स माइनस ट्वेंटी सेवन। तो x की जगह जीरो रखते हैं हम, जीरो की power two by three, zero की पावर कुछ भी करिए आपका जीरो ही आएगा। और यहाँ जीरो माइनस ट्वेंटी सेवन, ये तो जीरो को तो हटा ही दीजिए आप, minus nine by minus minus twenty seven, ये माइनस माइनस हटा दीजिए, नाइन थ्री ट्वेंटी सेवन, तो बेसिकली वन बाय थ्री मिलता है आपको इसमें। ये सारे जो है एग्जाम्पल डायरेक्ट सब्सटीट्यूशन के हैं। फिर अगला है क्वेश्चन नंबर आठ, इसमें है limit x tends to zero nine. ये कैसे आया देखिए, अगर लिमिट एक्स टेंड टू कुछ भी हो, ए या बी जो कुछ भी ले लीजिए, और यहाँ पर कोई कांस्टेंट है, सी कांस्टेंट है, तो ये हमेशा कांस्टेंट ही आएगा, क्योंकि यहाँ तो एक्स का कोई रोल ही नहीं है। जब एक्स का कोई रोल ही नहीं है तो आपका सी ही वापस आ जाएगा। यही काम करेंगे, limit x tends to zero, अगर आप कोई भी कांस्टेंट वैल्यू है वही आ जाएगी इसका उत्तर। ध्यान रखिएगा ये कांस्टेंट फंक्शन है, इसकी इसका एक्स पे डिपेंडेंसी नहीं है, तो यही चीज़ रिजल्ट में आ जाएगी। नेक्स्ट है limit x tends to two three minus x, तो यहाँ पर अगर आप टू रखते भी है तो थ्री माइनस टू वन, कोई दिक्कत नहीं है, इनडिटर्मिनेट स्टेट नहीं है, तो वन आ जाएगा डायरेक्ट। अगले वाले में भी अगर आप एक्स की जगह माइनस वन रखते हैं, माइनस वन का स्क्वायर तो वन ही होता है, तो four into one plus two यानी कि सिक्स आ जाएगा। तो कोई इसमें इनडिटर्मिनेट या ऐसा केस नहीं आ रहा है जिस पे हम परेशान होते हैं कि हमारा कहीं कोई फंक्शन ऐसा तो नहीं कि ब्रोकन हो, कॉन्टिन्यूस ना हो, डिफरेंशिएबल ना हो। यहाँ पर भी ऐसे ही है, x x tends to minus one है, अगर आप माइनस वन रखते हैं यहाँ पर तो ये माइनस वन आएगा ऊपर, यहाँ माइनस वन रखते हैं तो प्लस थ्री हो जाएगा और ये प्लस वन है। यहाँ एक्स की जगह माइनस वन रखते हैं तो minus one minus minus two हो जाएगा। क्या बना आपका, फोर माइनस वन हो गया थ्री, ये प्लस थ्री है, यस, तो फोर माइनस वन हुआ थ्री और माइनस टू नीचे, ये आपका ultimately minus three by two इसको आप लिखेंगे, ये है इसका उत्तर। नेक्स्ट वाले में भी ये रखेंगे, एक्स की जगह जीरो, यहाँ जीरो रख दीजिए, ये जीरो हो जाएगा, वन बचेगा यहाँ, यहाँ जीरो रख रही है थ्री बचेगा, तो वन बाई थ्री इसका उत्तर आ जाएगा। नेक्स्ट वाले x square minus one nine और एक्स प्लस टू, तो इसमें क्या होता है, ऐसे सवाल देख के हम टेम्पटेड होते हैं, हम कोशिश करते हैं कि भाई इसको हम किस तरीके से फैक्टर के फॉर्म में करें, तो x square minus three square हो जाएगा, x minus three x plus three, ऐसी तो बनाते हैं, लेकिन उससे कोई फायदा तो हो नहीं रहा है। और एक और चीज़ है कि अगर इसकी जगह हम थ्री रख भी दें या थ्री भी रख दें तो भी कोई नुकसान नहीं हो रहा है। क्यों? क्योंकि थ्री स्क्वायर माइनस नाइन तो जीरो हो जाएगा, मतलब three square nine, nine minus nine zero, तो थ्री प्लस टू फाइव। अब जीरो जब ऊपर आता है तब कोई समस्या नहीं है, प्रॉब्लम जीरो नीचे आने की है। सारी समस्या की जड़ जो है वो नीचे वाले जीरो की है, क्योंकि नीचे वाले का जीरो, किसी चीज़ को जीरो से कैसे डिवाइड करोगे आप, मतलब किसी को कुछ भी नहीं से डिवाइड करना है ना, बड़ा अटपटा सा सवाल हो जाता है।
अगला जो सवाल है इसमें है a x plus b c x plus d, इसमें एक्स को जीरो रखना है, जीरो रख दीजिए, जीरो रख दीजिए, ये तो कट जाएंगे, बी बाई डी आ जाएगा, तो इसमें भी कोई समस्या नहीं है। तो ये एक्सरसाइज हुई आपकी 29.2। अब नेक्स्ट जो एक्सरसाइज है वो है फैक्टराइजेशन मेथड, उसमें हम बाकायदा फैक्टर बनाएंगे, तो वो थोड़ी लंबी एक्सरसाइज है, करीबन तैंतीस क्वेश्चन है उसमें, और एनसीईआरटी के भी सारे कवर हो जाएंगे इसमें क्वेश्चन जो एनसीईआरटी के फैक्टराइजेशन वाले। तब तक के लिए शुक्रिया, मेहरबानी आप सभी की।